फ्रेंड्स, तो चलिए अभी हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं pointer में ही। तो अभी मैं आपसे क्वेश्चन पूछने वाला हूँ कि हमने क्या किया है, यहाँ पर एक एक्स वेरिएबल बनाया है जिसका एड्रेस हमने पी pointer में रखा है। ये हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। तो अभी मैं, तो क्या हुआ यहाँ पर थोड़ा समझिए कि हमने एक्स का एड्रेस पी में रखा है तो पी एक्स को पॉइंट कर रहा है। हम लोग ऐसे बोलते हैं पी एक्स को पॉइंट कर रहा है। तो अगर मुझे पी का यूज करके एक्स की वैल्यू चाहिए तो हम लोग पी की डी रेफरेंसिंग करते थे, यानी कि पी के पहले क्या लगा देते थे, स्टार लगा देते थे, तो स्टार पी लगा देते थे, तो हमें एक्स की वैल्यू मिल जाती थी। तो मेरा क्वेश्चन यहाँ पर आपसे है कि स्टार पी लिखना एक्स लिखने के बराबर है, हम ऐसा क्या समझ सकते हैं? बिल्कुल हम ऐसा समझ सकते हैं, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि हमने जब पी की डी रेफरेंसिंग कर दी तो हमें एक्स की वैल्यू मिल जा रही है, और एक्स की जब वैल्यू मिल जा रही तो हम बोल सकते हैं कि स्टार पी लिखना एक्स लिखने के बराबर है। क्यों? क्योंकि पी में हमने एक्स का एड्रेस रखा है। तो जब भी हम किसी वेरिएबल में, जैसे यहाँ पर पी में एक्स का एड्रेस रखा है, तो स्टार पी लिखना एक्स लिखने के बराबर है। अब मान लो फ्यूचर में आपने क्या किया कि इस एक्स का एड्रेस किसी फंक्शन में पास कर दिया। आपने फंक्शन तो पढ़ा है ना, पढ़ा चुके हैं। जब हम फंक्शन में जिस तरह से वेरिएबल पास करते थे तो मतलब वेरिएबल की वैल्यू को पास करते थे, है ना, वैल्यू कॉपी हो जाती थी। तो क्या मैं एक्स का एड्रेस पास कर सकता हूँ क्या? बिल्कुल, क्योंकि अगर मैं एड्रेस पास कर रहा हूँ तो बस उस एड्रेस को रिसीव करने के लिए कोई वेरिएबल हमें बनाना पड़ेगा। तो वहाँ पर हम फॉर्मल आर्गूमेंट्स की जगह पर pointer वेरिएबल बना देंगे, है ना। फॉर्मल आर्गूमेंट्स और एक्चुअल आर्गूमेंट्स क्या होते हैं आपको पता है, मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, तो यहाँ पर तो मैं नहीं बोलने वाला हूँ। अगर आपको नहीं पता है तो आप पिछला वीडियो जाके देखिए फंक्शन का स्पेशली। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि जब हम फंक्शन को कॉल करते हैं तो उसमें हम क्या कर, कर अभी तक हमने क्या किया था कि हमने एक्स वेरिएबल का नाम हम लोग पास कर रहे थे, है ना। वेरिएबल का नाम पास करने के मतलब क्या था, वेरिएबल की वैल्यू को पास कर रहे थे, और वो वैल्यू क्या होती थी, करस्पॉन्डिंग फॉर्मल आर्गूमेंट्स में जाकर के कॉपी हो जाती थी। तो अब मैं क्या कह रहा हूँ कि मैं एक्स का क्या एड्रेस पास कर सकता हूँ? हाँ, मैं ऐसा कर सकता हूँ। अगर मैंने एड्रेस पास किया तो जो हम फॉर्मल आर्गूमेंट्स बनाते थे ऑर्डिनरी वेरिएबल, वहाँ पर मुझे ऑर्डिनरी नॉर्मल वेरिएबल नहीं, pointer वेरिएबल बनाने पड़ेंगे। तो ये कितना अमेजिंग है, है ना। तो वो चीज़ें हम देखने वाले हैं। और आप समझिए कि जब आपने एड्रेस पास कर दिया तो जैसे यहाँ पर हमने P में x का एड्रेस लिखा है तो स्टार P लिखना x लिखने के बराबर है। तो अगर हमने किसी फंक्शन में x का एड्रेस पास किया है तो उस फंक्शन के अंदर मान लो हमने फंक्शन बनाया है फन, और इसमें हमने फंक्शन कॉल करते समय एक एड्रेस पास किया है, लेट से स्टार क्यू। ऐसे आप समझिए थोड़ी देर के लिए। मान लीजिए इसकी कुछ बॉडी होगी यहाँ पर इस तरह से, आ, यहाँ पर मैं ऐसे बना दे रहा हूँ, ये फंक्शन इसकी बॉडी है, इस फंक्शन को हमने क्या किया, कॉल किया और उसमें इस x का एड्रेस पास कर दिया। तो x का एड्रेस कहाँ चला जाएगा, q में चला जाएगा, है ना, क्योंकि q ही तो रिसीव करेगा x के एड्रेस को। मतलब कि जो ये q वेरिएबल है ये भी पॉइंट कर रहा है x को, p की तरह, p की ही तरह x को ये भी पॉइंट कर रहा है। तो अब इस फंक्शन के अंदर ना, इस फंक्शन के अंदर जहाँ भी मैं स्टार क्यू लिखूंगा वो x लिखने के बराबर है। ये कितना अमेजिंग चीज़ है कि आप इस वाले x को जो किसी दूसरे फंक्शन के अंदर है, मान लीजिए मेन फंक्शन के अंदर है, हमने मेन फंक्शन के अंदर से इस फंक्शन को कॉल किया था, तो मेन फंक्शन के अंदर जो x है आप उसको डायरेक्टली यूज़ कर पा रहे हैं कहाँ पर, इस फन फंक्शन के अंदर। ये बहुत बड़ी बात हमने बोल दी है pointer के रेफरेंस में। खैर ये सारी चीज़ें हम तो देखेंगे, लेकिन अब एक बात आप यहाँ पर ध्यान रखना कि जब भी आपने किसी वेरिएबल का एड्रेस किसी भी वेरिएबल में रख दिया, जैसे यहाँ पर हमने p और q में रखा है, तो स्टार p लिखना x के बराबर है, स्टार q लिखना x लिखने के बराबर है। तो जैसे आप मेन फंक्शन में x को यूज कर रहे थे, वैसे आप फन फंक्शन में स्टार q लिखेंगे तो मेन फंक्शन वाला ही x माना जाएगा। हम्म, कितना अमेजिंग है। आई होप समझ में आया होगा। Thank you so much, bye bye.